नमस्कार, ये ट्वेल्थ physics Electrostatics का पार्ट दूसरा है, जिसमें लगभग बत्तीस या तैंतीस क्वेश्चन और होंगे। इसको अच्छा से सॉल्व करेंगे और कुल मिला के पिछला क्लास और आज का क्लास मिला करके लगभग अंठावन या साठ के अराउंड क्वेश्चन होंगे। इसको अच्छे तरीके से समझ लीजिएगा। मेरा विश्वास है कि इस स्थिर वैद्युतिकी में कोई सा भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन छूटेगा नहीं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं।
पच्चीस नंबर क्वेश्चन ये कहता है किसी वस्तु को आवेशित किया जाता है तो उसका द्रव्यमान पे क्या इफेक्ट पड़ता है। ये भी 2018 में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत प्रचलित भी है। देखिए आवेशित करिएगा ना तो उसमें प्लस चार्ज और माइनस चार्ज भी दीजिएगा, ध्यान रखिए प्लस चार्ज दीजिएगा तो उस पर उसका द्रव्यमान घट भी सकता है, अब माइनस चार्ज दीजिएगा तो उसका मास जो होगा ना वो बढ़ जाएगा। तो ये कह सकते हैं, इसमें तो बताया नहीं कि प्लस दिया है कि माइनस दिया, इसलिए बढ़ या घट सकता है, यही आंसर होगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, विद्युतशीलता का ऐसा ही मात्रक क्या होता है? विद्युतशीलता भाई एप्सिलॉन नॉट है ना, एप्सिलॉन का मात्रक तो वही हो जाएगा बस कूलम स्क्वायर प्रति, है ना, न्यूटन मीटर स्क्वायर। चलिए देखिए तो कहाँ है कूलम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर, हाँ यही तो है, कूलम स्क्वायर प्रति न्यूटन मीटर स्क्वायर। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन सत्ताईस नंबर कहता है कि एक ही पदार्थ के धातु के दो गोले ए और बी दिए गए हैं, एक प्लस क्यू आवेश है, दूसरे पर माइनस क्यू है। देखो भाई माइनस क्यू है तो कहता है कि किसका द्रव्यमान बढ़ेगा, माने इधर एगो ए है इधर एगो बी है, ए है हई बी है, तो कह रहा है कि इस पे प्लस क्यू बहुत ज़्यादा दे दिया गया है और इस पे माइनस क्यू दिया है, तो बढ़ेगा किसका द्रव्यमान, हमेशा याद रखना जिस पे माइनस डालिएगा वही बढ़ेगा, तो यानी कि बी का द्रव्यमान बढ़ जाएगा, ऑप्शन क्या हो जाएगा बी, ठीक है, माइनस वाला बढ़ जाएगा, जिसको माइनस आवेश दीजिएगा वही द्रव्यमान बढ़ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये कहता है कि धातु के गोले ए पर धनावेश दिया गया, ठीक है, और गोले ए के बराबर द्रव्यमान के दूसरे पर उतने ही मात्रा में ऋण आवेश दिया गया, किस पे, बी पे। ऐसा ही मार देंगे कि बी पे द्रव्यमान बढ़ जाएगा, कहीं लिखा है, रुक जाइए, देखो बी का द्रव्यमान बढ़ जाएगा, एकदम आंख मूंद के मारेंगे, जिस पे माइनस दीजिएगा उसका द्रव्यमान बढ़ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। उनतीस क्वेश्चन कहता है कि विद्युत क्षेत्र ई से लंबवत रखे विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण पी है, इस स्थिति में द्विध्रुव की स्थैतिक ऊर्जा शून्य मान लेने पर ई और पी के बीच थीटा कोण की स्थिति में द्विध्रुव की स्थैतिक ऊर्जा कितनी होती है। इसको तो भाई आपको याद ही करना पड़ेगा, ठीक है। ये स्थैतिक ऊर्जा ई जो होता है, स्थैतिक ऊर्जा यानी कि ई के, ये हो जाएगा आपको पी इंटू में ई, ठीक है, माइनस में, माइनस में ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीस नंबर, कूलम्ब बल क्या है? तो कूलम्ब बल आप जानते हैं ये केंद्रीय बल भी है और विद्युतीय बल भी, यानी ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन हमारा है कि समरूप, अ, समरूप विद्युतीय क्षेत्र में एक्स अक्षीय दिशा में विद्यमान होते हैं तो समविभव बताइए। देखिए एक्स अक्ष बोला है ना जी, तो एक्स को छोड़ के बाकी सब जोड़ दीजिए, तो एक्स को छोड़ेंगे तो वाई जेड मिलेगा, हो गया, यही आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि विद्युत आवेश का क्वांटम ई एस यू का मात्रक कितना होता है? ई एस यू का मात्रक कितना होता है? तो इसका मात्रक हो जाएगा आपको two point nine nine into ten to the power nine, यही मात्रक होता है। लगभग तीन गुने दस के पावर नौ बताए थे, वही तीन, देखिए दो पॉइंट नाइन नाइन को तीन ही मान लिया हुआ है, ठीक है ना। तो एक ई एस यू बराबर आपको, आ, इसके पहले बता दिया गया था कि एक कूलम में कितना ई एस यू होता है, इतना ई एस यू, ठीक है, इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन कहता है तैतीस नंबर कि स्थिर विद्युत क्षेत्र होता है कौन सा? संरक्षी होता है कि असंरक्षी, कि कहीं संरक्षी कहीं से? तो सिंपल सा आया सबसे क्वेश्चन है। स्थिर विद्युत क्षेत्र हमेशा याद रखना संरक्षी होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, एक एकांकी चालक के लिए निम्न में से कौन सा अनुपात अचर होता है जो कि कभी चेंज नहीं करता है? तो एकांकी चालक के लिए जो हमेशा अचर होगा वो हमेशा याद रखना होगा आपको कुल आवेश बटा विभव, ठीक है ना, कुल आवेश बटा विभव, ऊपर हो जाएगा आवेश और नीचे आपको हो जाएगा पोटेंशियल, ठीक ना, विभव, ये हमेशा अचर रहता है। आगे बढ़िए। अगला कहता है कि एक कूलम्ब आवेश में कितना ई एस यू होता है, ये भी लिखवा दिए थे। एक कूलम्ब में कितना होगा, तीन गुने दस के पावर नौ, तीन गुने दस के पावर नौ ई एस यू, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला है कि एक विद्युतीय द्विध्रुव को विपरीत आवेशों से बना है, फिर से एक विद्युतीय द्विध्रुव दो विपरीत आवेशों से बना है जिनके परिणाम जो है आ, इतना है तीन दशमलव दो गुने माइनस उन्नीस कूलम एवं माइनस तीन से इतना, इनके बीच की दूरी क्या हो जाएगा, इनके बीच की दूरी, अच्छा बीच की दूरी भी दे दिया हुआ है, ठीक ना। कह रहा है कि विद्युत द्विध्रुव का आघूर्ण है, इनमें से कौन सी है, ठीक है, इसको सॉल्व करना पड़ेगा। दो को जैसे दे दिया आवेश, एक का चार्ज दे दिया है इतना, ये लगभग दो इलेक्ट्रॉन, दो गो प्रोटॉन के बराबर, दो गो इलेक्ट्रॉन के बराबर दे दिया, इनके बीच की दूरी भी दे दिया हुआ है, तो द्विध्रुव आघूर्ण P is equal to होता है Q into में टू ए, ठीक है। तो Q जितना है, ध्यान से समझिए, Q कितना दिया है, ये प्लस माइनस कर लीजिए एक के जगह तीन दशमलव दो गुने दस के पावर माइनस उन्नीस, ठीक ना, और गुना में जितना दिया है इसमें दो से गुना करा दीजिए, यही है इसका इतना बीच की दूरी <clears throat> ये वाला, इसमें दो से गुना कराएंगे टू दशमलव फोर, ठीक है। इस सबको आप गुना करिएगा तो अप्रोक्सीमेटली जो मान प्राप्त होगा वो हो जाएगा आ, ये सात दशमलव छः आठ गुना दस के पावर माइनस उनतीस सेंटीमीटर, यही मान आएगा।
एक आवेशित चालक के सतह के किसी बिंदु पर विद्युत क्षेत्र तीव्रता होती है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन 2015 में पूछा हुआ। तो ये ये वही हो जाएगा आवेशित सतह, ये चालक का सतह है, तो किसी भी बिंदु पर अगर विद्युत क्षेत्र तीव्रता होगा तो इससे लंबवत ही होगा, ठीक ना। तो इसका आंसर हो जाएगा कौन सा है, सैंतीस का आ, सतह के लंबवत बी। अगला अगला क्वेश्चन अड़तीस नंबर कहता है कि दो बिंदु आवेश पहले वायु में, एक पहले वायु में रख दिया, फिर के परावैद्युत वाले माध्यम में रख दिया, तो कह रहा है कि इनके बीच लगने वाले बलों का अनुपात निकालना है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करते हैं, ठीक ना। इसको सॉल्व करते हैं। पहले कह रहा है कि F1 का जो वैल्यू है वो हवा या निर्वात के लिए हम जानते हैं कि वन बाई फोर पाई है ना, epsilon naught Q one Q two और बट्टा में हो जाएगा आर स्क्वायर. और दूसरा कह रहा है कि F2 जो रखा गया कहाँ, किसी भी माध्यम में रखा हो, तो इसका वैल्यू हो जाएगा one by four pi epsilon. और ध्यान रखिएगा कभी भी जो माध्यम में रखता है दूसरे माध्यम में ना, तो उसका परावैद्युतांक भी नीचे ही लिखा जाता है, तो छोटका के नीचे लिखेंगे और इंटू में बाकी सब सेम रहेगा, बाकी वही है ना क्यू वन क्यू टू बटा में आर स्क्वायर. अब क्या करना है, इसका रेशियो निकालना है। चलिए इसका रेशियो निकाल देते हैं हम लोग। तो देखिए ये one by four pi epsilon naught, इससे ये पूरा खत्म हो जाएगा, one by four sorry Q one Q two by R square, Q one Q two by R square, one by four pi epsilon naught, ये भी खत्म। तो हमारे पास सीधा बच्चा ये जो नीचे के दिख रहा है ये के चल जाएगा ऊपर, तो ये हो जाएगा के और बटा में नीचे बचेगा एक, सॉरी के और नीचे बचे बचेगा एक, तो यही हमारा रेशियो हो जाएगा के अनुपात वन, ठीक है, यही आंसर हो जाएगा के अनुपात वन। तीस नंबर का क्या आया था हमारा के अनुपात एक, ये ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। <clears throat> थ्री नाइन क्वेश्चन यानी कि उनचालीस नंबर जो है, किसी विद्युतरोधी माध्यम का परावैद्युतांक यानी कि ई आर हो सकता है। ये हमेशा ज़्यादा ही होगा, एक या दो से ज़्यादा होगा, तो ऑप्शन नंबर पाँच याद रखिएगा किसी भी विद्युत रोधी माध्यम के लिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन नंबर चालीस देखते हैं, विद्युत क्षेत्र ई और विद्युत विभव भी के बीच में संबंध निकालना, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन होगा, इसको ध्यान से समझेंगे। क्वेश्चन कहता है कि विद्युत क्षेत्र तीव्रता ई और विद्युत विभव भी, इसके बीच में जो है रिलेशन निकालना। तो चूंकि हम लोग पढ़े हैं विद्युत क्षेत्र तीव्रता जो ई होता है, ई बराबर होता है फोर्स पर यूनिट चार्ज यानी कि बल बटा में आवेश, और विद्युत विभव का परिभाषा कहता है कि वर्क पर यूनिट चार्ज, कार्य और बटा में आवेश। तो चूंकि ये विद्युत विभव का परिभाषा यहाँ से समझेंगे कि अगर कोई आवेश होगा इसको अनंत से है ना बल के विपरीत दिशा में किए गए कार्य को ही विद्युत विभव कहा जाता है, मतलब बल के विपरीत दिशा में। तो इसका जो परिभाषा हम लोग लिखेंगे तो डब्लू ये जो कार्य है, कार्य बराबर हम जानते हैं कि बल गुणे विस्थापन, बल और गुणा में विस्थापन को हम एक्स मान लेते हैं और बटा में ये क्यू जैसे का तैसे रहेगा। तो यहाँ पे जो बल होगा वो विपरीत दिशा में काम करेगा, इसलिए इसके पहले लगाएंगे माइनस, ठीक है।
अब यहाँ से क्या करेंगे कि ये जो एफ बाई एक्स दिख रहा है, एफ बाई क्यू दिख रहा है हम लोग को, ये एफ बाई क्यू, इसको हटा के ई लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा भी बराबर माइनस, है ना, ई इंटू में एक्स। तो इस हिसाब से अगर केवल ई का हम परिभाषा लिखते हैं तो ई बराबर क्या हो जाएगा, ज़रा सोचिए तो ये एक्स चल जाएगा इसके नीचे, तो ये जाएगा माइनस भी बटा में एक्स। अब यही अगर डिफ्रेंशिएट के फॉर्म में लिखेंगे तो माइनस डी भी और बटा में डी एक्स, ठीक है। तो यही हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा। याद रखिए minus D V by D X क्या, ई बराबर, ये विद्युत क्षेत्र तीव्रता ई बराबर minus D V by D, minus D V by D X, ठीक है। अब देखते हैं आगे फिर से, ई बराबर minus D V by D X minus, यही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है इकतालीस नंबर, कहता है यदि किसी खोखले गोलीय चालक को धन आवेशित किया जाए तो उसके भीतर का विभव क्या होगा, ठीक है। तो जब भी कभी किसी भी गोले को, एक खोखला गोला है, इसको आप धनावेशित करिएगा तो इसके भीतर का विभव बोल रहा है ना, तो वो एकदम समरूप होगा और धनात्मक होगा, सिंपल सा लॉजिक है, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं बयालीस, कहता है कि साबुन के एक बुलबुले को जब आवेशित किया जाए तो उसकी त्रिज्या क्या होगी। तो कभी भी ये जैसे साबुन का ये बुलबुला है, इसको आप आवेशित करिएगा ना तो ये बुलबुला धीरे धीरे ऐसे करके बढ़ता चल जाएगा। तो साबुन का बुलबुला को आवेशित करिएगा तो इसका त्रिज्या क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन कहता है फोर्टी थ्री, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक क्या होता है, है ना, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट, इसका एसआई मात्रक निकालना है। तो हम लोग पढ़े हुए हैं बहुत पहले से कि, अ, इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट जो पी होता है वो होता है क्यू और इंटू में टू एल, ठीक है। तो क्यू है आवेश, आवेश का जो मात्रक होगा वो कूलम हो जाएगा, और टू एल क्या है, एक प्रकार की दूरी है, तो इसका मात्रक हो जाएगा मीटर, तो यह जाएगा कूलम मीटर, ठीक है। तो देखेंगे कूलम मीटर ऑप्शन नंबर कौन सा है, option number A, option number A coulomb metre, ठीक है। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है फोर्टी फोर, कहता है कि विद्युत क्षेत्र में प्रवेश करने वाले इलेक्ट्रॉन का प्रारंभिक वेग विद्युत क्षेत्र से भिन्न दिशा में है, ठीक है। इधर अगर विद्युत क्षेत्र जा रहा है और इलेक्ट्रॉन से अलग दिशा में, कहीं से भी मान लीजिए इधर ही इलेक्ट्रॉन अपना उल्टा दिशा में जा रहा है, तो विद्युत क्षेत्र में इलेक्ट्रॉन का पथ क्या होगा, तो ये जो जाएगा ना वो कुछ इस तरह सिंबल लेके जाएगा, यानी कि पैराबोलिक चल जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा पैराबोल, ये डी परवलय, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा फोर्टी फाइव नंबर, कहता है कि एप्सिलॉन नॉट की बीमा कितनी होती है, तो एप्सिलॉन नॉट की बीमा हो जाएगा M minus one, L minus three और टी फोर ए टू, यानी कि ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
इसको ज्ञात भी कर सकते हैं हम आराम से, जैसे एफ बराबर हो जाएगा one by four pi epsilon naught, है ना, क्यू वन क्यू टू बटा में आर स्क्वायर। यहाँ से क्या करेंगे, इस एप्सिलॉन को अलग कर लेंगे इस साइड भेज करके और सबका बीमा निकाल देंगे बारी बारी से, फोर्स का, इस क्यू का, आर का, है ना, तो निकल जाएगा यही, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। आगे बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है छियालीस नंबर, कहता है कि दो सजातीय व बराबर आवेश क्यू को मिलाने वाली रेखा के बीच में एक अन्य आवेश क्यू रखने पर निकाय संतुलित हो जाता है। तो जब संतुलित हो जाएगा उस परिस्थिति में हमेशा जो इस क्यू का वैल्यू होगा उसका माइनस चौथाई होगा, यानी कि ये डी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, माइनस क्यू बटा में फोर। अगला क्वेश्चन देखते हैं फोर्टी सेवन, कहता है कि एक स्थिर आवेश उत्पन्न करता है। जब कभी आवेश स्थिर रहेगा, इधर माइनस क्यू बचा है प्लस क्यू, ये स्थिर रहेगा तो अपने चारों ओर केवल और केवल विद्युतीय क्षेत्र उत्पन्न करेगा, ठीक है। और यही आवेश यदि गति की अवस्था में आ जाएगा तो अपने चारों ओर विद्युतीय क्षेत्र और प्लस में चुंबकीय क्षेत्र दोनों क्षेत्र उत्पन्न करेगा, यानी स्थिर अवस्था में केवल विद्युतीय क्षेत्र। ऑप्शन नंबर ए देखेंगे, ऑप्शन नंबर ए केवल विद्युतीय क्षेत्र स्थिर अवस्था में, और यही गति अवस्था में करेगा तो विद्युतीय और चुंबकीय दोनों, यदि यह गति करता तब, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन है फोर्टी एट, कहता है कि निम्नलिखित में किसका अस्तित्व संभव नहीं है, है ना। तो ये हम लोग पढ़ चुके थे बहुत पहले, जो क्वांटमीकरण का सिद्धांत पढ़े थे कि Q बराबर जो होता है, Q बराबर होता है प्लस माइनस एन इंटू में E, जहाँ n जो है नंबर ऑफ इंटीजर यानी कि पूर्णांक है, पूर्ण अंक, यानी यहाँ पे पूर्ण अंक होना चाहिए, कुछ भी रहे, है ना, एक दो तीन कुछ भी रहे, दो ही ले मान लीजिए, और ई माने इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉन पे आवेश एक दशमलव छः गुणा दस के पावर माइनस उन्नीस कूलम होता है। अब साधारणतः याद करने के लिए आप ये समझ लीजिए कि जब इस सोलह के गुना में होना चाहिए, ठीक है, माने पूर्ण गुना, तो करें सोलह दूनी के बत्तीस माने तीन दशमलव दो हो सकता है, सोलह तीन अड़तालीस चार दशमलव आठ हो सकता है, सोलह चौका चौंसठ छः दशमलव चार हो सकता है, ठीक है। तो यही सब मिलाएंगे इसमें, तो इसमें ऑप्शन देखेंगे कि इसमें किसका अस्तित्व नहीं है। तो चूंकि सोलह का पहाड़ा में है सोलह दूनी के बत्तीस, तो ये तो इसका तो अस्तित्व संभव हो सकता है, सोलह दूनी के बत्तीस, सोलह चौका चौंसठ ये भी हो सकता है, है ना, सोलह एकम सोलह ये भी हो सकता है, लेकिन ये कभी नहीं हो सकता, ये सोलह के पहाड़ा में नहीं है। अर्थात हम कह सकते हैं कि इसमें इतना कूलम इलेक्ट्रॉन जो है संभव नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि मुक्त आकाश का जो परावैद्युता एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू होता है, तो ये तो रट गए हैं हम लोग, है ना, कि आठ पॉइंट आठ पाँच चार गुणे दस के पावर माइनस बारह फैराडे प्रति मीटर, ठीक है। देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी। क्वेश्चन कहता है कि यदि दो आवेशों के बीच की दूरी दुगुनी कर दिया जाए
तो इनके बीच जो लगने वाला बल है फोर्स, वो कितना गुना हो जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, यदि दो गुनी कह रहा है तो आंख मूंद के आंसर मार देंगे एक बटा चार, ठीक है। अगर यही तीन गुनी कहेगा तो हम मारेंगे एक बटा में नौ, यही अगर चार गुनी बोलेगा तो हम मारेंगे एक बटा में सोलह। अब देखेंगे कारण कैसे होता है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, हम पढ़े हैं कि F बराबर ये होता है के क्यू वन क्यू टू और बटा में आर स्क्वायर। अब यहाँ मान लीजिए कि एक इधर इलेक्ट्रॉन है, एक इधर इलेक्ट्रॉन है, इनके बीच की दूरी आर है, तो इसके कारण मान लो ये आवेश है क्यू वन, ये आवेश क्यू टू है, तो इनके बीच की जो दूरी है वो तो आर है। यदि इसके बीच की दूरी टू आर हो जाएगा तो जहाँ पे ई आर लिखे हैं यहाँ पे आप टू आर लिखेंगे, तो देखो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, के क्यू वन क्यू टू जैसे रहेगा, लेकिन इसके बट्टा में जो होगा वो टू आर का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो ये देखेंगे बट्टा में क्या हो जाएगा फोर और आर के जगह हो जाएगा आर स्क्वायर. तो देखिए तो इधर से मिलाइए तो ऊपर एक होगा ना जी, तो एक बटा चार गुना नहीं हो गया बल, ये हो जाएगा एफ और बट्टा में चार, यानी कि बल एक चौथाई हो जाएगा। कब, ये जब दुगुना हुआ तब। यही अगर तीन गुना रहता, यहाँ पे तीन हो जाता तो ये एक बटा तितरी के नौ, यहाँ पे नौ हो जाता, ठीक है। अगर यही, यही अगर जो है चार गुना होता तो यहाँ पे एक बटा में सोलह हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा इसको। यही अगर पाँच गुना होगा, पाँच गुना अगर होगा तो ये हो जाएगा एक बटा में सॉरी पच्चीस, एक बटा पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। लास्ट नंबर क्वेश्चन तो देख लिए, दुगना बोला है ना तो एक बटा चार हो जाएगा बल। अगला क्वेश्चन है फिफ्टी वन, पी आघूर्ण वाला एक विद्युतीय द्विध्रुव ई के साथ 90 डिग्री का कोण बना रहा है, तो उस समय से जो बल आघूर्ण होगा वो कितना होगा, तो हो जाएगा पी कॉस थीटा, तो पी ई और कॉस थीटा, थीटा के जगह 90, ठीक ना, तो ये पी ई और कॉस 90 का वैल्यू एक है ना, तो ये हो जाएगा एक, तो केवल पी ई हमारा आंसर आएगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। 52 कहता है कि ई तीव्रता के विद्युत क्षेत्र में पी द्विध्रुव आघूर्ण वाले विद्युत द्विध्रुव पर लगने वाला जो बल आघूर्ण होगा वो कितना होगा, तो बस वही पी जो मिला था पी क्रॉस ई हो जाएगा, ये सदिश रूप है, है ना, पी क्रॉस ई हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 53, किसी विद्युत द्विध्रुव के अक्ष से आर दूरी पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई होती है, तो ई समानुपाती वन बटा में आर क्यूब होगा, ऑप्शन नंबर है डी, ऑप्शन नंबर डी सही होगा इसका, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन कहता है फोर्टी फिफ्टी फोर, ठीक है, विद्युत तीव्रता का बीमा क्या है, विद्युत क्षेत्र तीव्रता का बीमा बस निकाल लेंगे, बड़ा ही आसान होता है विद्युत क्षेत्र तीव्रता का बीमा निकालना हम लोगों को। तो चूंकि हम पढ़े हैं ई बराबर होता है एफ बाई क्यू, अब इसका बीमा निकालिए तो बल का बीमा होता है आपको, है ना, एम एल टी माइनस दो, एम एल टी माइनस दो, और क्यू का बीमा होता है ए टी। अब इसको एक जगह कर लीजिए तो यह हो जाएगा एम एल कहीं है नहीं है तो एम एल टी के साथ इधर माइनस एगो टी ऊपर भागेगा तो ये हो जाएगा T minus three A minus one. तो M L T minus three A minus one, M L T minus three A minus one. हम देखते हैं कहाँ है ए माइनस वन। अच्छा ए नहीं दिया है, आई दे दिया, देख लीजिए M L T minus three I minus one दिया, ठीक ना, यही हो जाएगा ऑप्शन नंबर। चलिए अगला क्वेश्चन कहता है पचपन, पचपन किसी आवेशित खोखले गोलाकार चालक के भीतर विद्युत क्षेत्र तीव्रता का मान क्या है? उसके भीतर हमेशा जीरो ही आएगा, इसको हमेशा याद रखिए। कोई सा भी गोलाकार चालक है, कोई सा भी गोलाकार चालक जो है इसके भीतर अगर इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी पूछेगा तो हमेशा जीरो होगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन कहता है कि 56 नंबर कि किसी अचालक पदार्थ के गोले को आवेश देने पर वितरित होता है, तो अचालक है माने कुचालक है तो उस पर आवेश दीजिएगा तो सतह पे तो जाएगा नहीं, सतह के अलावा अंदर भी ये भी गलत चीज़ है ना, केवल भीतर ये भी नहीं, इनमें से ये सही होगा क्योंकि अचालक है कुचालक, तो कुचालक में मैक्सिमम ऐसा होता है कि आप उसको आवेश दीजिएगा ना तो उस पर कहीं नहीं जाएगा, ठीक है। कुछ कुछ ऐसा है कुचालक में जैसे कागज़ वगैरह हो गया, मोम है जिसको परावैद्युत बोलते हैं ना, तो वो हो सकता है, बट मैक्सिमम केस में आप यही मानेंगे कि वो आवेश वितरित नहीं होगा, ठीक है, इनमें से कोई नहीं ऑप्शन होगा। आगे बढ़ेंगे, 57 क्वेश्चन कहता है कि किसी परावैद्युत का परावैद्युतांक यदि एप्सिलॉन आर हो तो उसमें दो बिंदु आवेश के बीच क्रियाशील बल एफ हो तो परावैद्युत को हटा देने पर इन दोनों आवेशों के बीच क्रियाशील बल का मान कितना होगा? तो ये हो जाएगा एप्सिलॉन आर इंटू में एफ, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा इसका। अगला लास्ट क्वेश्चन 58, आर दूरी से अलग दो आवेशों के बीच एफ बल लगता है, ठीक है। यदि दोनों आवेशों के मान दुगुना कर दिया जाए, आवेश को दुगुना कर दिया हुआ है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन, एवं इनके बीच की दूरी को आधा कर दिया गया, बहुत ही अच्छा, ठीक है। आवेश को दुगुना कर दिया और उसके बीच का जो दूरी है उसको आधा कर दिया, तो लगने वाला जो बल है उसका मान कितना आएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, इसको देखेंगे यहाँ पे, ठीक है। क्वेश्चन हमारा है, चूंकि हम जानते हैं कि F बराबर होता है K, है ना, क्यू वन क्यू टू और बटा में आर स्क्वायर। क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि जो इन जो आवेश हैं इनको क्या कर दिया हुआ, दोगुना कर दिया है ना, two Q one suppose that और इंटू में इधर टू क्यू टू हो जाएगा। अब बीच की दूरी को क्या कर दिया, आधा कर दिया, यानी कि एक बटा में दो आर, यानी आर बटा दो कर लो एक बार में इसका स्क्वायर कर देंगे, ठीक है, के तो जैसे का तैसा रहेगा। अब इसको जरा सॉल्व करने से हमको क्या मिलेगा सोचिए, ये जो दो है हमको दिख रहा है, ये दो में दो से गुना कराएंगे तो दो दूनी के चार, और वैसे ही क्यू वन और क्यू टू मिलेगा। और बटा में देखेंगे ये हो जाएगा आर स्क्वायर, और बटा में ये दो दूनी के इधर भी चार हो जाएगा, ये चार ऊपर जब जब गुना जाएगा तो चार चौका सोलह हो जाएगा, तो सोलह इंटू में के है ना क्यू वन क्यू टू बटा में आर स्क्वायर। अब आपको देखने से लग भी रहा है कि कितना गुना हो गया, ये सोलह गुना हो जाएगा, तो बल कितना गुना होगा, सोलह गुना बल हो जाएगा, ठीक है, यही हमारा आंसर हो जाएगा, सोलह एफ, ऑप्शन नंबर सी।
चलिए अब हमारा ये ख़त्म होता है। चलिए यहाँ पे हमारे सेशन का दी एंड होता है। हम कोशिश करेंगे हमेशा इस तरह का ऑब्जेक्टिव वीडियो लाने के लिए। तब तक जो है आप हमारे चैनल से जुड़े रहें। ठीक है, धन्यवाद।